पुल वाला एकरा के ढाला बना दलस।
जी।
ओकरा बाद एजा कोई सुनवाई नहीं है। गलत बोल रहे हैं तो इतना दूर में कोई भी आदमी आकर के कहे कि ये अनिल यादव हमारा नाम है, लालबेई घर है, कि गलत बोला है। ये।
राजा जी यहाँ पे कब कब आते हैं, जैसे लोगों को अगर?
लेकिन दो बार तो श्योर है, दोनों नवरात्र के सप्तमी के दिन पहले यहाँ वो लोग आते हैं, उसके बाद ही थावे जाते हैं।
तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि अभी हम लोग पहुंचे हैं प्राचीन मंदिर हथुआ राज के अंतर्गत घोड़ाघाट मंदिर के पास। और ये मंदिर जैसा कि आप लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था कि हम लोग, अ, हमने आप लोगों को थावे मंदिर का, थावे माता जी का दर्शन कराया था। तो जो माता जी कामाख्या से होते हुए चली थी, वो थावे मंदिर पहुंचने से पहले घोड़ा घाट से होते हुए वहाँ पे पहुंची थी। और यहाँ पे पहुंचने के बाद उन्होंने राजा को एक बार चेतावनी भी दी थी कि अगर आप नहीं हमको बुलाने से मना कर दीजिएगा तो अभी भी आपकी जो हस्ती है, जो राजा का जो दरबार है, जो महल है, जो राजपाट है, वो बच जाएगा। लेकिन फिर भी राजा नहीं माने, जिद करने लगे, तो फिर यहीं से होके वो पहुं-, वहाँ से थावे पहुँची। और यहाँ पे घोड़ाघाट मंदिर इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि जो, अ, माँ थी थावे, वो घोड़ाघाट घोड़ा पे सवार होते हुए यहाँ पे आई थी, इसलिए इसका नाम पड़ा घोड़ाघाट मंदिर। और यह मंदिर जो है लगभग gopalganj से तेरह या चौदह किलोमीटर दूर है, जो घोड़ाघाट गांव के अंतर्गत आता है और परसौनी पंचायत के अंतर्गत यह मंदिर आता है। जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं आप, ये घोड़ाघाट मंदिर का यज्ञशाला है। घोड़ाघाट एक तीर्थ स्थल है, एक धाम है, जहाँ पे, अ, माँ ने अपने चरण को रखा था और यहीं से होते हुए थावे पहुँची थी। उतना साधन नहीं मिल पाता है, आने जाने की व्यवस्थाएं नहीं है जिससे लोग यहाँ पे पहुँच सके, ना ऑटो की व्यवस्था ना ट्रेन की सुविधा, इसलिए यहाँ पे बहुत ही कम लोग आ पाते हैं। अ, यहाँ पे, अ, चलते हैं अंदर और पुजारी से बात करते हैं और बाकी माँ का दर्शन भी आप लोगों को कराते हैं। जब भी आप घोड़ाघाट मंदिर आइए तो ये देखिए, यहाँ से आप प्रसाद ले सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पे दुकानें हैं जहाँ से आप जिस प्रकार का भी प्रसाद चाहिए आपको यहाँ से आपको मिल जाएगा, है ना। प्रसाद लेने के बाद आप सीधे मंदिर का गेट द्वार, जो घोड़ाघाट मंदिर है, जो हथुआ राज के अंतर्गत आता है, हथुआ राज मंदिर, और यहाँ की जो भी व्यवस्था है वो हथुआ के राजा ही देख रेख करते हैं अपने अंतर्गत और इस व्यवस्थाओं को सुधारते हैं, है ना। और हथुआ के राजा जो है वो हर साल यहाँ पे सप्तमी के दिन यहाँ पे आके और हवन कराते हैं, हवन करा के पूजा अर्चना करते हैं और उसके बाद फिर वो अपने राजमहल में चल जाते हैं। फिर उसके अगले दिन वो थावे मंदिर पहुँचते हैं हवन कराने के लिए। तो चलिए अंदर चलते हैं, माता जी से दर्शन कराते हैं आप सबको और पुजारी जी से यहाँ के बारे में और कुछ जानकारियाँ प्राप्त करते हैं और वो जानकारी आप लोग तक पहुँचाते हैं।
ओम आदित्या वसुरुद्रा विश्वे देवा सपैतृका तिलकन्ते प्रयच्छन्तु। ॐ विद्युद्दामसमप्रभां मृगवती स्कन्धस्थितां भीषणां कन्याविक्रवालखेटविलसद्धस्ताविराशोभितां हस्तैश्चक्रगदाशिखेटविशिखाचापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामल्लात्मकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे। ध्यानार्थे पुष्पाणि समर्पयामि। वहाँ फूल चढ़ा दें। जय हो। थोड़ा ओम धूर धुर्वधुर्वन्दं धुर्वतं जोष्मान् धुर्वत्तं धुर्वयं वयं धुर्वा महादेवा नाम शिवनितमगुं सस्तमं प्रवृतमं जुष्टतमं देवहूतमं धूपम् आघ्रापयामि। श्री दुर्गा देव्यै नमः। वनस्पतिरसोद्भूतो गन्धाढ्यो गन्धोत्तमाग्रेय सर्वदेवानां धूपोऽयं प्रतिगृह्यताम्। उसमें लगा ॐ नाभ्यायासीदन्तरिक्षगुं शीष्णोर्द्यो भूसमवर्तदाभ्यां भूमिर्तदा श्रोत्रास्तथा लोकान् कल्पयन्न नैवेद्यं निवेदयामि। नैवेद्यान्ते आचमनीयं जलम्। ॐ प्राणाय स्वाहा, व्यानाय स्वाहा, समानाय स्वाहा, उदानाय स्वाहा। मध्ये मध्ये पानीयमुत्रापोषणं समर्पयामि। श्री दुर्गा देव्यै नमः। ॐ नमः सर्वहितार्थाय जगदाधार हेतवे साष्टाङ्गोऽयं प्रणामस्तु प्रयत्नेन मया कृतः। श्री दुर्गा देव्यै नमः। यज्ञेन यज्ञमयजन्त। ॐ मन्त्रार्था सफला सन्तु, पूर्णा सन्तु मनोरथा, शत्रूणां बुद्धिनाशोऽस्तु, परिवाराणामुदयस्तव। मनुष्यो मत्प्रसादेन भविष्यति न संशयः। जय हो माँ। इन लोगों की मनोकामना पूरा करें। यहाँ आने पर सब भक्तों को शांति मिलती है, माँ का आशीर्वाद प्राप्त होता है, फिर से लोग आते हैं।
तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, अभी हम लोग घोड़ाघाट मंदिर के श्री आदरणीय पुजारी जी के सामने खड़े हैं। तो पुजारी जी, सबसे पहले आपको नमस्कार, है ना। और यहाँ के घोड़ाघाट के बारे में थोड़ा आप बताइए और आपका जो नाम क्या है, शुभ नाम, वो बताइए थोड़ा सा।
मेरा नाम वीरेंद्र पाठक, घोड़ाघाट दुर्गा मंदिर पुजारी, मुख्य पुजारी। यहाँ दुर्गा जी के आने का कारण ये है कि थावे में रहसु भगत का जन्म हुआ और रहसु भगत इतना प्रचलित हो गए कि राजा के यहाँ लोग इनके बारे में लगे कहने कि रहसु ऐसे कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं। तो उस समय अकाल पड़ा हुआ था। उस समय ये क्या करते थे कि झूर मूज काटते थे और बाघ से दौरी करते थे, उससे चावल निकलता था और गरीबों में बांटते थे। तो कोई जाकर कह दिया, कोई पंडित जी थे, वो जाकर कह दिए कि आप राजा हैं और वो इस समय का बहुत उनका नाम हो रहा है, इतना इतना वो अपना बांट रहे हैं गरीबों में। तो राजा रहसु भगत को बुलाए। रहसु भगत गए तो वो कहे कि कैसे होता है? तो वो कहे कि सब ये माँ की कृपा है। तो कहे कि तब माँ को मुझे दिखाओ। ये कहे कि <clears throat> माँ यहाँ आ जाएगी तो उथल पुथल हो जाएगा, इसलिए जो हो रहा है होने दीजिए। और तब तक राजा वो नहीं माने और कहे कि नहीं, जब तक तुम नहीं दिखाएगा तो तुम्हारे ऊपर कार्रवाई होगी। तो वही रहसु भगत अपने माँ को ध्यान में लाए और वहाँ से कौरू कमच्छा से माँ चली हैं। तो आई हैं कलकत्ता, फिर पटना, फिर रास्ते में दिघवारा है, दिघवारा में वो अंबिका स्थान है वहाँ।
हाँ भी।
उसके बाद से वहाँ से डायरेक्ट यहाँ घोड़ा घाट आई हैं, जो कि यहाँ रथ पर सवार हैं, नीचे सात घोड़े हैं और ये रथ है और ये नीचे वाला सारथी और ये माँ है।
जी। अच्छा अ, यहाँ पे ऐसा माना जाता है कि माँ जो थी अ, ऐसे तो आई तो घोड़े पे सवार होके आई, इसलिए यहाँ का नाम घोड़ा घाट पड़ गया।
हाँ
यहाँ पे राम बाण भी कहीं है या लक्ष्मण बाण अब हमको
हाँ हाँ वही वो बाण गंगा है, मंदिर से सटे पश्चिम में है, वो नदी बहती है जो कि यहाँ से इटवा पुल होते हुए सिवान होते हुए उधर नदी में जाकर मिल जाती हैं।
अच्छा। अच्छा।
तो वो उसका ये कथा है कि भगवान राम की बारात <clears throat> जा रही थी तो उसमें लोगों को प्यास लगी, तो लक्ष्मण जी बाण से बाण गंगा का उद्गम कराए, जो ये कौन सांसा मूसा है ना मिल शुगर फैक्ट्री, उसके और इधर से ही चंवर में उसका उद्गम स्थान है और वहीं से वो हमेशा पानी निकलता रहता है और इसी रास्ते से होते हुए इटवा पुल और इटवा पुल से उधर जाकर मिल जाती हैं।
जी। जी। जी, जी। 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 अच्छा।
तो यही इसका
अच्छा, यहाँ पे आप कब से कार्यरत हैं?
हम दो हज़ार बारह से।
2012 से। उसके पहले दूसरा कोई था?
हाँ, उसके पहले कोई थे पुजारी जी, हथुआ राज से उनको ज़मीन वगैरह मिला था दस बीस एकड़।
अच्छा। अच्छा।
तो वो अब कैसे कैसे वो नहीं आए, आना शुरू किए, नहीं आए तो अब हथुआ राज से मुझे बुलाया गया तो मैं गया।
अच्छा।
और उस समय से
अच्छा ऐसा कहा है राजा जी यहाँ पे कब कब आते हैं जैसे लोगों को अगर
तो श्योर दो बार आते हैं साल में, और ऐसे कभी आ जाते हैं लोग बीच बीच में भी, लेकिन दो बार तो श्योर है।
अच्छा।
दोनों नवरात्र के सप्तमी के दिन पहले यहाँ वो लोग आते हैं, उसके बाद ही थावे जाते हैं।
अच्छा। अच्छा पहले यहाँ पे उसके बाद था अच्छा।
हाँ हाँ।
यहाँ पे मेला कब कब लगता है? बहुत बड़ी सुना है कि बहुत बड़ा मेला लग
तो हाँ हाँ एक दिन का ही मेला लगता है और वो भी बहुत बड़ा मेला लगता है, तो केवल नवमी के दिन।
जी। जी।
हाँ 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 रामनवमी के दिन।
नवमी के दिन रामनवमी के दिन। चलिए इतनी जानकारियों के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है।
तो आप लोगों का शुभ नाम आप बताइए अपना।
मेरा नाम प्रिंस कुमार मिश्रा है। जी और ये हमारे कैमरामैन आयुष मिश्रा और वो विशाल मिश्रा।
अच्छा और ये दो लोग? अच्छा अच्छा
तो हम सब लोग थावे मंदिर इसके पहले गए थे और उसके बाद हम लोग सोचे कि यहाँ भी माता जी का दर्शन कर लिया जाए है ना?
अच्छा अच्छा।
तो इसलिए यहाँ पे हम लोग आए।
ठीक है, माँ का आशीर्वाद आप लोगों के ऊपर हमेशा बना रहे, पूरा परिवार खुशहाल रहे, बस यही माँ से कामना है।
जी जी। जी बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक। इस शंकर जी के मंदिर की कथा है कि यहाँ ये स्वयंभू हैं, अपने से उत्पन्न हुए हैं।
जी जी। जी। जी।
तो यहाँ के लोग यज्ञ यज्ञ आदि कराए कोई तो अच्छा इसमें जैसे कि वो, वो राज दरबार से उसमें दस पंद्रह लाख की मूर्तियाँ उसमें बैठाई गई हैं, इसलिए कि ये सब खधौड़ गया था, टूट गया था ना।
जी। तो एक बार
उसमें शीशा से मढ़ दिया गया है कि उसमें लोग अपना वो नहीं करेंगे। तो वही उसमें बाघ है, कार्तिक, हाँ कार्तिकेय जी हैं, गणेश जी हैं, शंकर जी हैं, पार्वती जी हैं, और इधर बसहा बैल हैं।
अच्छा उसको दिखाइए। तो मूर्ति किस चीज़ का बना है बोल रहे हैं दस पंद्रह लाख।
तो ये राज, अरे वो यहाँ थोड़े वो मूर्ति में जयपुर से आई है वो मूर्तियाँ, बहुत कीमती कीमती मूर्तियाँ हैं।
अच्छा।
शंकर जी का जो लिंग है वो लोग कहते हैं कि ऐसे ही उत्पन्न हुए थे हम भी।
जी।
तो हाँ नंदी जी वही राज, हाँ हाँ वही राज परिवार के द्वारा ये सब स्थापित हुआ सुचारू रूप से।
ये नंदी जी हैं। भगवान शंकर की सवारी। ये सारा जो है ये सारा जो जंगल दिख रहा है ज़मीन।
ये सब जंगल था, हाँ सब जंगल था।
अरे
तो ये जंगल था तो अब धीरे धीरे मनरेगा वगैरह से, हाँ ये सब है।
तो ये सारा मंदिर के अंतर्गत ही आता है।
यहाँ से लोग कहते हैं कि बहुत ज़मीन है राज परिवार का।
जी।
हम लोगों का धर्म कहता है कि वसुधैव कुटुम्बकम,
जी।
ये पूरा धरती है ना, वो उसमें जितने लोग हैं एक परिवार के हैं, है ना।
जी जी।
तो वही मोदी जी भी कहते हैं, हम लोगों के जो प्रधानमंत्री जी हैं।
जी।
तो कहने का मतलब है जो धर्म के साथ चलेगा आगे उसकी तो कभी भी जय है, विजय है, ये समझिए।
विषय है। धर्म से विचलित होने का मतलब अपने अपना अस्तित्व खो देना।
हाँ देखिए धर्म खो देना, उतना अ, मतलब राज्य करता था दुर्योधन, पांच गांव नहीं दिया और सब लोग मारे गए और फिर से ये धर्म की जीत हुई।
जी। जी।
तो धर्म के जीत के लिए भगवान यहाँ आए हैं, हैं भगवान का प्राकट्य हुआ है, धर्म की स्थापना करके फिर वो चले गए। जब जब धर्म की हानि होती है तो भगवान का अवतार होता है।
आप देख रहे हैं सड़क है, ये कहाँ का सड़क है तो घोड़ाघाट मंदिर के बगल से जो सड़क निकला है। और सड़क की स्थिति आप देखिए, सड़क कितना जर्जर है, है ना। और यहाँ पे देखिए ये ये मिट्टी को देखिए आप, कितना मिट्टी उड़ रहा है। अगर एक बार आंधी तूफान जो भी आए, सारा यहाँ का मिट्टी मंदिर के प्रांगण में जाएगा। तो अगर ये वीडियो माननीय विधायक जी देख रहे हैं, अमरेंद्र पांडे जी, तो आप थोड़ा सा यहाँ के सड़क के विकास में सहयोग करें और इस सड़क का विकास करें। सड़क के विकास होने से मंदिर का भी विकास होगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे आवागमन की जो सुविधा है वो बढ़ जाएगी। और जो लोग नहीं आ पाते हैं सुविधा ऑटो के चलते, टेम्पू के चलते, बस के चलते, है ना।
यहाँ से पैदल चढ़े के पड़ता है, पैदल साइकिल लेके चढ़े के पड़ता है। ये अगर सही रोड रही, पुल सही ना, पैदल लेके चल रहे हैं,
जी। जी बोलिए। जी। रोड की व्यवस्था बहुत बेकार है।
बेकार है। उस साइड भी इस साइड भी।
जी।
हाँ, कम से कम रोड रोड से ही आदमी कहीं जाएगा आएगा।
अच्छा, ये जो है ये विधायकी फंड के अंतर्गत बनता है कि मुखियाई फंड के अंतर्गत?
वो कौन फंड से बनेला हम नहीं जानत, इतना फंड जानता नहीं कि पुल बनल तो पुल वाला एकरा के ढाला बना दलस, ओकरा बाद एजा कोई सुनवाई नहीं है।
जी।
गलत बोल रहे हैं तो इतना दूर में कोई भी आदमी आकर के कहे कि ये अनिल यादव हमारा नाम है, लालबेई घर है, कि गलत बोला है। ये पुल के चलते ढाला बन गया है।
जी।
पुल वाला इसको ढाल करके दे के चला गया, इसके बाद कोई फंड है कौन बना रहा है क्या कर रहा है हम नहीं जानते।
गलत नहीं है, गलत नहीं है। रोड यहाँ पे देखना चाहिए कि रोड जितना मिट्टी अगर उड़े तो सारा मंदिर के अंदर जाएगा और इतना परेशानी हो रही है आप सबको आने जाने में।
तो जाएगा ही, अब पीच हो जाएगा तो नहीं, नहीं ये पीच हो जाएगा, इसको पत्थर उत्थर बीच के पीच हो जाएगा तो मिट्टी जाने का मतलब ही नहीं रहेगा।
जी। जी। नहीं रहेगा और आने जाने में भी दिक्कत नहीं होगा।
कौन विधायक बनाया है, कौन विधायक बनाया है,
जी, हम ही लोग ना बनाए हैं।
वही तो कह रहे हैं कौन विधायक बनाया, कुछ कोई नहीं बनाया। ये पुल वाला अपना ढाल दे करके गया, उसके बाद यहाँ कोई नहीं कुछ डाला।
ये पुल नहीं था तो रोड ठीक था।
पुल तो, नहीं तो, तो रोड कहाँ से नदिए में जाके ख़त्म हो जाता था।
अच्छा, नदी।
रोडवा तो यही था, बराबर समतल जमीन नहीं था, समतल जमीन का रोड जो भी था
जी। अच्छा, ये ऊंचा नहीं था। जी।
ये देख रहे हैं मंदिर का प्रांगण दिखाइए, देखिए यहाँ पे मंदिर का प्रांगण है, ये यहीं से ज़्यादा दूर नहीं है। अगर एक बार भी आंधी तूफान आए तो सारा मिट्टी उड़ के और मंदिर के प्रांगण में जाएगा, है ना। तो इसको ध्यान में रखते हुए अगर ये हमारी बात विधायक जी सुन रहे हैं तो ज़रूर यहाँ के मंदिर के पास का जो रोड है, इस रोड का विकास करें। चलिए वीडियो में लगे रहने के लिए धन्यवाद और आप वीडियो को शेयर कीजिए ताकि इससे भी बेहतर वीडियो आपके पास हम पहुँचाने का प्रयास करें।